जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC mts admit card 2023 के बारे में। साथ ही साथ हम आपको बताएंगे SSC mts के एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, ऑफिशियल अपडेट है, यहाँ पे admit card कब से डाउनलोड होंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको दूंगा। सबसे पहले पॉइंट पे हम बात करेंगे ssc mts के एग्ज़ाम डेट क्या है, उसके बाद admit card कब से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस आपसे यही कहना चाहता हूं कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम एसएससी के ऑफिशियल कैलेंडर पे हैं। यहाँ पे staff selection commission tentative calendar of examinations for the year 2023 and 24। यहाँ पे आप सबसे पहले एसएससी जीडी के एग्ज़ाम डेट देखेंगे, जो कि बिल्कुल सही एग्ज़ाम डेट दी है। जनवरी फरवरी के महीने में ही एग्ज़ाम हुआ है। इसके बाद सीएचएसएल का भी एग्ज़ाम मार्च में स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं ssc mts की, तो ये एग्ज़ाम अप्रैल के महीने में स्टार्ट होगा, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। अब दोस्तों बात करते हैं क्या अप्रैल के महीने में ssc mts का एग्ज़ाम स्टार्ट होगा या नहीं होगा, और अप्रैल के महीने में अगर स्टार्ट होगा तो कितनी तारीख से स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्त, दोस्तों बात करते हैं अप्रैल के महीने में क्या एग्ज़ाम होने की संभावना है या नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल संभावना है, आपका एग्ज़ाम अप्रैल के महीने में हो सकता है। अब बात करते हैं इसकी ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट कब तक आएगी। तो दोस्तों मार्च के लास्ट वीक में आपकी ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट आ सकती है। मान सकते हैं 25 मार्च के बाद किसी भी दिन आपकी ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट आ सकती है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि अभी तक एग्ज़ाम डेट नहीं आई है तो एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो जाएगा, अप्रैल में नहीं होगा। 25 मार्च तक ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट अगर आ जाती है तो आपका जो एग्ज़ाम है वो 10 अप्रैल से स्टार्ट हो सकता है। बल्कि यहाँ पे बात की जाए एग्ज़ाम स्टार्ट होने की, तो ये जो एग्ज़ाम है ये 10 अप्रैल के बाद, 15 अप्रैल के बाद ही स्टार्ट होगा। अब इससे पहले नहीं होगा क्योंकि अभी तक ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट नहीं आई है और अप्रैल स्टार्ट होने में केवल 8 से 10 ही दिन बचे हुए हैं। तो अभी ये अप्रैल के फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम नहीं स्टार्ट होगा, ये यहाँ पर एग्ज़ाम थर्ड वीक में स्टार्ट हो सकता है। लेकिन अप्रैल के महीने में एग्ज़ाम स्टार्ट होगा ये बिल्कुल कंफर्म यहाँ पे होने वाला है, क्योंकि अप्रैल में अगर एग्ज़ाम स्टार्ट नहीं होगा तो पूरा अप्रैल का महीना खाली चला जाएगा और एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा। बाकी दोस्तों admit card की बात करें तो admit card तभी आएगा जब आपकी एग्ज़ाम डेट आ जाती है, और admit card आपका 15 दिन पहले आना स्टार्ट हो जाता है। वो अप्लीकेशन स्टेटस होता है जिसे हम ई admit card कहते हैं। जो ऑफिशियल admit card है वो आपकी एग्ज़ाम डेट से 4 दिन पहले ही डाउनलोड होता है। तो I hope so ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो के अलावा आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.